हेलो, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज हम बनाने वाले हैं मलाई की बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी, जो कि आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। यकीन मानिए, एक बार अगर आपने खा ली तो आप स्वाद भुला नहीं पाएँगे और हमेशा आपका दिल ये करेगा कि आप ये सब्ज़ी ज़रूर बना के खाएँ। इसके आगे तो पनीर और चिकन मटन भी फेल है, ये इतनी टेस्टी लगती है और 10 मिनट से भी कम समय में बन के तैयार हो जाएगी। तो चलिए जल्दी से रेसिपी को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले गैस पे हम यहाँ पे एक पैन रख लिया है और इसमें एक चम्मच हम यहाँ पे तेल डालेंगे। तेल आपको ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ एक चम्मच ही डालना है मीडियम साइज़ की चम्मच से। जब तेल अच्छा गर्म हो जाएगा तो एक छोटी चम्मच हम यहाँ पे जीरा डाल लेंगे और इसे अच्छे से चटकने देंगे। गैस की फ्लेम को आप यहाँ पे बिल्कुल लो ही रखें। एक चम्मच हम यहाँ पे ग्रेट किया हुआ लहसुन डाल लेंगे और आधी चम्मच हम यहाँ पे डाल लेंगे अदरक ग्रेट किया हुआ। चाहे तो आप पेस्ट भी डाल सकते हैं या बारीक चॉप करके भी डाल सकते हैं। उसके बाद हल्का सा इसे चम्मच से चला लेंगे। गैस की फ्लेम को आपको लो ही रखना है ताकि ये जले ना, इन्हें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस एक मिनट ही आप इसे अच्छे से चलाएं। अब हमने यहाँ पे एक बड़े साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज डाल ली है। वैसे इसमें ज़्यादा टमाटर प्याज भी नहीं डालना, आपको बहुत सिंपल तरीके से ही बनाए बनाएंगे हम और बहुत टेस्टी लगेगी खाने में। प्याज को बहुत अच्छे से ब्राउन कर लेंगे। उसके बाद दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने बारीक काट लिया था, टमाटर हम यहाँ पे डाल लेंगे। अब इसे चम्मच से एक बार अच्छे से चला लेते हैं। गैस की फ्लेम को लो मीडियम ही रखेंगे। अब हमने यहाँ पे एक छोटी चम्मच डाल लिया है धनिया पाउडर, आधी चम्मच डाल लेंगे हम यहाँ पे हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच देगी मिर्च डालेंगे, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा और ये तीखी कम होती है। एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पे गरम मसाला डाल लेंगे और एक छोटी चम्मच डाल लेंगे नमक। आप नमक स्वाद अनुसार डालें। उसके बाद सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मसाले को हमें बहुत अच्छे से पकाना है जब तक कि टमाटर अच्छे सॉफ्ट ना हो जाए और मसाला पूरी तरीके से तेल ना छोड़ दे, तब तक हमें मसाले को पकाना है। मसाले को हम जितना अच्छा पकाते हैं कोई भी सब्ज़ी बनाने में, तो सब्ज़ी हमारी उतनी ही टेस्टी बनती है। तो टमाटर अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं। अब एक छोटी चम्मच हम यहाँ पे जीरा डाल लेंगे, जीरा पाउडर। इसका इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। उसके बाद एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो देखिए टमाटर बहुत अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं। हमें बिल्कुल टमाटर को अच्छे से सॉफ्ट करना है और मसाला भी हमारा बहुत अच्छे से बन गया है। अब एक बोल हमने यहाँ पे ले ली है मलाई। बहुत ज़्यादा पुरानी मलाई आपको नहीं लेनी है, ये फ्रिज में रखी हुई मलाई आप ले सकती हैं। उसको थोड़ा देर पहले आप बाहर निकाल लें, एकदम से आपको ठंडी मलाई भी इसमें नहीं डालनी है। गैस की फ्लेम को आप बिल्कुल यहाँ पे लो कर दें और मलाई को भी आप फ्रीज़र से, फ्रीज से आपने जहाँ रखी है वहाँ से आप निकाल के बाहर नॉर्मल टेम्परेचर में आने दें। उसके बाद हम मलाई को इसमें डालेंगे और मलाई डालते ही आपको लगातार चम्मच से चलाते रहना है जब तक कि इसमें एक उबाल ना आ जाए, नहीं तो मलाई फटी फटी सी लगेगी और आपकी रेसिपी ख़राब हो जाएगी। देखिए लगातार चम्मच से इसको चलाते रहना है और देखिए जब इसमें हल्का हल्का सा उबाल आने लग जाएगा तो बस आप वहाँ पे हाथ रोक ले, इससे मलाई नहीं फटेगी और हमारी सब्ज़ी बहुत अच्छी बनेगी।
तो देखिए उबाल इसमें आ चुका है। अब तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च हम यहाँ पे डाल लेते हैं। एक चम्मच हम यहाँ पे कसूरी मेथी डालेंगे। कसूरी मेथी का इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया हम यहाँ पे डाल लेते हैं। बस एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस दो मिनट आपको और पकाना है। बहुत ज़्यादा आपको इस सब्ज़ी को नहीं पकाना होता है। मसाले हमने पहले ही अच्छे से पका लिए हैं। बस इतना ही हमें सब्ज़ी को पकाना है। और देखिए हमारी मलाई की सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। बिल्कुल बहुत अच्छा इसमें कलर आ गया है। और आपको इसमें बहुत ज़्यादा टमाटर, प्याज और बहुत ज़्यादा तेल डालने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। बहुत अच्छी लगती है। इसकी ग्रेवी बिल्कुल शाही पनीर की जैसी लगेगी। आपको बहुत टेस्टी लगेगी ये सब्ज़ी खाने में। आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी। वैसे भी जब कभी घर में मेहमान आ जाते हैं तो एकदम से कुछ समझ में नहीं आता है कि क्या बनाए, समय कम रहता है तो आप झट से ये सब्ज़ी बना सकती है। उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है, ये बहुत टेस्टी लगती है खाने में भी। तो ये रही मेरी आज की रेसिपी, आपको कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूले। मैं मिलूँगी आपको अगली ही एक ऐसी नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।